दोस्तो आज मैं आवो हूं होम टाउन में और आज फ्रॉंक्स को छोड़कर एक और गाड़ी चलाते हैं जो की है ब्रीजा 2022 फेसलिफ और यह आपकी स्मार्ट हाइब्रिड वाली है और यह गाड़ी मैनुल है और अपना थोड़ा फीडबैक मैं इस गाड़ी के बारे में शे यह वाली जो ब्रीजा है यह आपकी स्मार्ट हाइब्रिड वाली ब्रीजा है तो यहां पर आपको बैटरी देखने को मिल जाती है एक और यह है गाड़ी मैनुल और इसके साथ साथ आप देख सकते हो यहां पर भी स्मार्ट हाइब्रिड जो है वह लिका हुआ और इस वाल फ्रॉंग्स से ब्रीजा मैनुवल जो हूँ कैसी लगती है चलाने में यह एक बात है इसमें गाड़ी में जैसे 1500cc का इंजन है तो इसमें जो AC है न वो बहुत जबल दस्त है मतलब फ्रॉंग्स का AC खड़ी गाड़ी में ठंडा नहीं करता है टाइम लेता है लेकिन इसमें ज अगर आप खड़ी गाड़ी में चलाओगे न तो भी इसी बहुत अच्छा काम करता है ठीक है और जैसे ही इस गाड़ी में बैठता हूं न तो मतलब यह गाड़ी होम टाउन में रहती है तो इस गाड़ी में सबसे पहले बैठते ही न एक उचे-उचे बैठे होने के इस गाड़ी के बहुत बढ़िया है तो इससे मज़ा ही आ जाता है एक एक अगदम पूरा SUV वाला फील आ जाता है अब मेरे को फ्रॉंक्स की याद आ दिया है यहां पर भीडबार में चलाने में क्योंकि उसमें बिल्कुल effortless driving होती है अपना बस brake release करो और चलो यहां पर अच्छे से suspension जो है अच्छी तरीके से ट्यून कर दी है और बिल्कुल भी आपको महसूस नहीं होने देते किसी भी तरीके का कोई भी feedback यह पता नहीं है इसको लेकिन cost cutting तो है अब जिनको मिल रहा था उनके लिए अच्छा है मैं कहता हूं अगर 2 km पर लीटर का भी फरक अच्छा है तो नहीं अठा जाना चाहिए था बलकि अगर देना ही नहीं था तो फिर कभी भी देना नहीं चाहिए था आधे लोगों के पास में जो होगी जिन लोगों ने ले ली ए गाड़ी उनके पास में आपकी हो जाएगी smart hybrid वाली और बाकियों के पास में हो जाएगी non smart hybrid वाली लेफ्ट से लेके चलते हैं आज यह देखो कोई भी कहीं से भी आ सकता है तो पूरा ध्यान रखना पड़ता है चोटे चैरों में ऐसी होता है ट्रैफिक का कोई हिसाब किताब नहीं होता बहुत बढ़िया पोल है हार गाड़ी में अच्छा गासा जर्क मालती है अगर पूरा एकसलरेट करो तो बहुत बढ़िया इसका इंजन एकदम से बढ़िया फीडबैक दे रहा है तीसरे गेर में गाड़ी चल रही है मैंने दूसरा गेर जो है पहले कहते थे कि मारूती का डीला होता था लेकिन अब बाते कटम होगी है बहुत बढ़िया पुल ज चलाओ तो अच्छा कासा मतलब देखने को मिलता है अच्छा बात एक पते की यह कि दौनों गाड़ियां 11,00,000 रुपे की आती है और मैंने दौनों का पहले भी एक बार कंपरेजन किया था कि दौनों में आपको यह वी एक साई मैनुवल और वह डेल्टा प्लस एम्टी द दौनों लगबग 11,00,000 रुपे की पढ़ जाती है वो थोड़ी सी कम पढ़ जाती है वो मेरे को पढ़ी लगबग 10,75 की और यह जो गाड़ी है यह पढ़ी थी 11,20,000 रुपे की तो यह थोड़ा सा फर्क है थोड़ा 20,25,30,000 रुपे का फर्क है बट है दौनों का प्राइ की चैशा की बैठर है कई दोनों के अपने फायदे य अपने नुकसाने और किसी का कुछ बैठर है किसी का कुछ बैठर है तो इसमेंगी और किसी को कुछ और dealt oh उसका बैटर है, body roll उसका बैटर है, body roll नहीं है उसमें, उची गाड़ी ये है, और ground clearance इसका बैटर है, upright sitting position इसकी ज्यादा अच्छी है, तो ये सब चीजे जो हैं इसमें बैटर है, हाँ, EMT और manual का भी फ़र्क है, इसमें अगर automatic लेंगे, तो वो पड़ेगी आपकी लगबग तेरा लाग रुपे की, क्योंकि इसमें आता है torque converter, और उसमें आता है EMT, और उसका torque converter तो वन लीटर टर्बो वाले engine के साथ में, जीटा जो आता है, वो 14 लाग रुपे की आसपास का बड़ता है, फ्रॉंक्स का, गाड़ी चलाने में कैसी है, गाड़ी में मज़ा आ रहा है चलाने में एकडम दमदार engine है, और अच्छा खासा यहां पर feedback यह दे रही है, देखो second gear में भी, जब मैं इसको pull कर रहा हूं, तो यह निकल के भाग रही है, और ऐसा महसूस नहीं करा रही है, कि भही मतलब naturally aspirated engine है, तो slow है, शान्त है, कुछ भी ऐसा नहीं महसूस हो रहा, बढ़िया, अच्छा speed कमे भी न, उपर वाले gear में यह उठ जा रही है, अभी जैसे speed इसकी नीचे चली गई थी, लगबग 20 के आसपास, तब भी मैंने second gear में इसको उठाया, sorry, third gear में उठाया, तब भी एकडम आराम से यह उठ जा रही है, और अच्छा pull इसको गाड़ी को gear, तो वो थोड़ा सा लगता तो है, तब ही मैं थोड़ा आलस भी कर रहा हूं, gear change करने में, बट कर देना चाहिए है, तो जादी कम होगी, speed, देखो, यह देखो, जर किसका, कितना बढ़िया, निकाल के देती है, एकडम से, फ्रॉंक्स का engine इतने उसमें थोड़ा से noisy हो जा है, शुरू में यह गाड़ी ने इतना बढ़िया निकल के नहीं भागती थी, अब बहुत बढ़िया निकल के भागती है, तो अराम-अराम से engine वो set होता है, थैड गेर में, अब देखो, मैंने चौथा लगाया, भाई मज़ा आ रहा है, आप तो गाड़ी को चलाने में, अ इसका engine जो है, एकदम खुल चुका है, और अच्छा खासा इसका जो feedback है, यह दे रहा है, जो 2021 वाली ब्रीजा आती थी, उसमें ना suspension एकदम से मज़दार नहीं था, अलाकि वो गाड़ी चलने में थो थोड़ी भादी लगती थी, बड़ी लाइन से थोड़ी भादी लगती suspension था उसका, लेकिन इसका जो suspension है, वो बहुत अच्छा दिया है, इन्होंने, तो यह जराबी महसूस नहीं होने देता है, अंदर ना, कि क्या कुछ बड़े बड़े bumps होगरा, कुछ भी हो, यह आराम से उनको absorb कर लेता है, बिलकुल zero कर देता है, ठीक है, तो मज़ा आता है, इसको लगबग चलाने में, और अभी देखो, गाड़ी को मैंने लगा लिया है, पांच वे गेर में, और एकदम मस्त होके भाग रही है, अभी थोड़ा सा highway पे जाके भी इसको चला के देखेंगे, और फिर मैं आपको बताऊंगा की, कैसा जो है, इसका stability बगरा का कैसा रह अब देखो, मैंने वहाँ पे न, मेरी स्पीड कमती, और मैंने चौते गेर में उठाया गाड़ी को, तो थोड़ा से इसने time लिया, वो obvious है, टर्बो इंजन तो है नहीं कि एकदम से निकल के भग जाएगा, लेकिन हाँ, इतना नहीं लिया कि मेरे को महसूस हो कि भाई, slow प इसका जो body का proportion है वो बहुत सही है, मतलब इसकी जो body line है वो बहुत सही इनोंने विठाई है, कि अगर इसको थोड़ा सा, आप तेज चला भी रहे हो न, थोड़ी सी, आप इसमें overtaking वगरा कर रहे हो, तो गाड़ी सही रहती है, चिपक के रहती है, एकदम से सड़क पे, पांच वगेल मांग रही है गाड़ी, चलो, मैंने इसका दबा दिया है, पंजा, ठीक है, अब देखते हैं कैसा कुछ रहता है, अस्ती की बीप आ चुकी है, ठीक है, और अब ये गाड़ी पहुँच गई है, सौ पे, सौ पे देखो, अराम से stability जो है वो, कहीं भी नहीं जाती गाड़ी की न, बढ़िया करके एकदम गाड़ी चल रही है, चिपक के चल रही है, हाँ, लेकिन हवा का जो body roll है न, और जो difference है, फ्रॉंक्स वर्सिस बीजा वाला, व इतनी स्पीड पे उसमें कुछ पता नहीं लगता, लेकिन इतनी स्पीड पे थोड़ा ये महसूस तो होता है, कि हाँ, कुछ बड़ा भारी बरकम सा, आप हवा को काटते वे चल रहे हो, एसी बहुत बढ़िया काम कर रहा है, एसी की तो कुछ वो ही नहीं है, एसी फ्रॉंक करी तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ में शेयर करूं कि कैसा इसका फीड़बैक रहता है, और कोई चीज हो, मतलब मैंने ये गाड़ी भी मैं काफी चलाता हूं, तो कोई भी आपके मन में डाउट हो, आप इन दोनों गाड़ीों को कंपेर कर रहे हो, तो मेरे से ये रहती है, होम टाउन में, अब जब भी मैं आता हूं घर पे तो ये गाड़ी जरूर चलाता हूं, तो थैंक यू सो मच पर वाचिंग दा वीडियो, बाबाए, टेक केर अफ यॉरसल्फ, और रिमेंबर, ओल्वेज ड्राइव सेफ, बाबाए दोस्तों झाल